हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए बहुत ही अच्छी यूजफुल टिप्स लेके आई हूँ। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड वीडियो
शुरू करते हैं। तो पहला टिप्स मेरा है आटा को लेकर। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम छोटे बर्तन में आटा चालते हैं और वो इधर-उधर से गिर जाता है। तो इसे क्या करना, आपको एक कटोरी में आटा लेना है और उसको बीच में रख के धीरे-धीरे से इस तरह से घुमाना है। ये देखिए, ये बिल्कुल भी गिरता नहीं है और तुरंत ही चल जाता है। ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही अच्छे से ये हो जाता है और हमारा काम भी इजी हो जाता है। ये देख सकते हैं आप वीडियो में, इसी तरह से आपको भी करना है। अब मेरा हो चुका है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। ऐसा होता है कि टिफ़िन लाते हैं और वो हम तुरंत ही साफ़ कर कर धुल कर रख देते हैं। इससे ये क्या होता है कि आपके बर्तन में जल्दी से मुरझा लग जाता है। आप क्या कीजिए, आपको इस तरह से बर्तन पहले धुलना है, उसके बाद में एक सूती कपड़ा लेना है, कोई भी सूती कपड़ा हो तो उसको आप लीजिए और उसको अच्छे से पोंछिए। देखिए एक एक करके अच्छे से आपको इसको साफ़ करना है। उसके बाद तुरंत नहीं रखना, उसके बाद भी हमको उसको सुखाना है, उसके बाद में ही इसको रखना है। ये देखिए, इसको पहले अच्छे से हम इस तरह से पोंछ देंगे। ये देख सकते हैं फ्रेंड, अगर हम धुलकर वैसे ही रख देंगे इसको तो पहली बात इसमें जल्दी से मुरझा लग जाएगा। और आप जानते होंगे जब स्टील ऐसे रख दो तो वो बीच बीच से फट जाता है, तो वो हमारा बर्तन ख़राब हो जाता है। और टिफ़िन ऐसी चीज़ है कि इसको हम रोज़ रोज़ यूज नहीं करते हैं। जो बड़ी टिफ़िन होती है उसको हम रोज़ रोज़ यूज नहीं कर पाते हैं, तो ये एक समय में यूज होता है और इसे रखा ही रहता है। तो अगर आप इसे ऐसे ही रख देंगी तो ये सच में बहुत ही जल्दी फट जाएगा और इसमें मुरझा भी लग जाएगा। इसलिए आपको इसको अच्छे से साफ़ करके तभी आपको इसको रखना है। ये देखिए, मेरा अच्छे से मैंने साफ़ कर दिया है। अब इसको हम एक एक करके पूरा टिफ़िन अच्छे से भर के रख देंगे। ये देखिए, बहुत पुराना हमारा टिफ़िन लेकिन एकदम से चमक रहा है। तो इसी तरह से आप इसका देख रेख करेंगी तो आपका टिफ़िन कभी भी ख़राब नहीं होगा। और हाँ फ्रेंड, अगर आप टिफ़िन रखती हो तो अपने ऐसे टाड़ पे मत रखिएगा, आप इसे पॉलीथीन में कर कर किस तभी अपने टाड़ पे रखिएगा। इससे इसमें गर्दे नहीं पड़ेंगे और ये वैसे के वैसे चमकते रहेंगे हमेशा। तो चलिए फ्रेंड, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। ये मेरे टिप्स है आटा को लेकर। जब कभी हम आटा गूंदते हैं तो गूंदने के बाद हम तुरंत ही रोटी बनाने लगते हैं। इससे क्या होता है फ्रेंड, हमारी रोटी कभी भी फूलती नहीं है और वो खाने में भी अच्छी नहीं लगती। आपको ऐसे बिल्कुल नहीं करना, पहले आटा गूंदना है, उसके बाद आपको इसको पंद्रह मिनट के लिए रख देना है, उसके बाद में आप इसकी रोटियां बनाइए। चलते हैं फ्रेंड, अब हम रोटियां बना के आपको दिखा रहे हैं। ये रोटियां एकदम से फूली फूली होंगी। बस आपको दस पंद्रह मिनट इसको रखना है और रोटियां बनाना है। आपकी रोटियां कोई पचक सकती ही नहीं, मतलब बिना फूले रह ही नहीं सकती। और आपको क्या करना है फ्रेंड, आपको चार रोटी या पांच रोटी एक ही बार में बना लीजिए। ये देखिए, एक रोटी के नीचे एक रखिए ऐसे ऐसे आप छः रोटियाँ तक बना सकती हैं और इससे आपका काम बहुत ही इजी हो जाता है। गर्मियाँ आ रही है तो आप जानते ही गर्मी में कितना गर्म होता है और हम किचन में खड़े बिल्कुल भी नहीं रह पाते। ये ट्रिक बहुत ही अच्छी है, आपकी रोटियाँ बहुत ही जल्दी बन जाएगी और आपको ज़्यादा पसीना भी नहीं होगा। ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही अच्छी रोटियाँ बनकर रेडी हो रही है। ये देखिए, कोई भी रोटी ऐसी नहीं होगी जो फूली नहीं होगी। फटाफट से सारी रोटियाँ मैंने बना ली है। अब आप एक ही बार में छः छः पाँच पाँच रोटियाँ बनाकर रख सकती हैं। इससे फ्रेंड आपके काम बहुत ही इजी हो जाएगा और आपको रोटियाँ बनाने में कोई झंझट भी नहीं करना होगा। ये देखिए, मैं तोड़ के दिखा रही हूँ कितनी सॉफ्ट रोटियाँ ये बनकर रेडी हुई है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। अगर आपके घर में ये मेसर पड़ा हो तो ऐसा होता ना कि हमें इसे डेली यूज नहीं करना होता, कभी-कभी इसको हम यूज करते हैं, इससे ये ऐसे ही रखा होता है। तो हमको क्या करना है, इसे बहुत ही अच्छी चीज़ बना लेना है। जैसे आपके घर में चम्मच इधर उधर पड़े रहते हैं तो आप इसे इसमें यूज कर सकते हैं। इसको इस तरह से लगा लीजिए। ये देखिए मेरा पूरा भर गया है, तब भी कितना स्पेस इसमें है। आप इसमें बहुत सारे चम्मच लगाकर इसको यूज कर सकते हैं और इसमें हैंडल भी बनी है, आप इसे कहीं भी टांग सकते हैं और ईजिली चम्मच को निकाल सकते हैं। तो हुआ ना बहुत ही अच्छी ट्रिक।
तो चलिए फ्रेंड, अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। हम जब लेके आते हैं पेंट वेंट तो उसकी चमक कुछ और ही रहती है, धीरे धीरे ये चमक पीलेपन में बदल जाती है, इससे ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है और वॉशिंग मशीन में धुलने से और भी जल्दी ये ख़राब हो जाता है। उसके लिए बहुत ही अच्छी उपाय लेके आई हूँ। आप क्या कीजिए, आप इसको अपने
थोड़ी देर के लिए फ्रेंड आप इसको फ्रीजर में रख दीजिए। ये देखिए फ्रेंड, इसी तरह से आपको रख देना है। उसके बाद में इसको निकालना है पाँच मिनट के बाद में। फिर आपको इसको देखिएगा, इसका जो पीलापन है वो गायब हो जाएगा और इसका कपड़े के सूत भी मजबूत हो जाएगा, ये कभी ख़राब नहीं होगा। Thank you friend, video को देख।